हेलो फ्रेंड्स आजका हमारा टॉपिक है हेडिंग टेक अब हेडिंग टेक का यूज हम क्यों करते हैं जब हम कोई भी कीवड यहां पर गूगल में लिखते हैं माल लीजिए कि पी एच पी ट्रेनिंग इन खुजरार यह जब हम लिखके एंटर करते हैं तो क्या होता है कि जो भी हमने हम एच वोर्ड लिख देता हूं आगर यह हेडिंग टेक में hoगा तो इसका क्या होगा कि ई कीलो वर्ड इंडेक्स सर्च करने के लिए वेरिफा हो जाएगा कि सउझ एंजीन में कुछ भी कोई user search करें तो hello world को वो consider कर देगा तो अब क्या करना है हमें heading tag use करना है तो heading tag क्या होता है कि यहाँ पर माल लो heading tag h1 to h1 tag से लेके h6 तक h6 h1 उसके बाद h2 उसके बाद h3 उसके बाद h4 उसके बाद h5 और h6 अब जो भी हम tag start कर रहे हैं उसको end करना है तो h1 over यहाँ पर slice और h1 slice और h2 slice और h3 slice और h4 slice और h5 और slice h6 अब यहाँ पर हम content लिखते हैं बीच में h1 कि web page में h1 दीखे मैंने h1 लिख दिया और उसके बीच में h1 लिखा हुआ है यह h1 जो है वो content है वो मैंने लिखी हुए है अब मैं यहाँ पर run करता हूँ तो आप देखो heading tag में हमें h1 दीख रहा है अब मैं h2 में h लिखूंगा h2 तो वो h1 से थोड़ा छोटा आएगा फिर h3 में h3 लिखता हूँ तो वो उससे छोटा आएगा h4 उसके बाद h5 फिर h6 h1 से लेके h6 तक tag है आपको जैसे भी heading की requirement है जैसे h1 की requirement है बड़े font रखने है तो h1 यूज़ कर सकते हो उसके बाद h2 उसके बाद h3 h4 h5 और h6 इस तरह से हम heading tag यूज़ कर सकते हैं अगर कोई भी content का हमें heading लिखना हो जैसे homepage की content है तो यहाँ पर homepage लिखना हो तो इस तरह से homepage लिखेंगे जिससे की पता चले कि यह content का heading है उसके बाद मुझे add to में लिखना है about us तो about us लिख सकते हैं इस तरह से हम heading देख सकते हैं किसी content को अगर heading देनी है हमें कि ये home page की content है ये about us की content है ये contacts का form है तो कुछ भी हमे heading रखना हो किसी भी page का तो हम इस तरह से content का heading रख सकते हैं तो h1 से लेके h6 तक tag है जिसमें हम heading दे सकते हैं तो आपको समझ में आ गया होगा कि heading tag का use क्या है और वो h1 से लेके h6 तक है थैंक यू फॉर वाचिंग देश वीडियो